बता दें, NASA ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी किया है जो बेहद चौंका देने वाला है। रिपोर्ट के मुताबिक America का NEWYORK शहर धीरे धीरे अपने वजन के चलते नीचे दब रहा है, जिसके चलते आने वाली संभावित तबाही में NEWYORK में स्थित LaGuardia airport, Arthur Ashe stadium और कोनी आइलैंड सबसे पहले प्रभावित होगा। जी हां, बता दें कि इस रिपोर्ट को NEWYORK पोस्ट द्वारा उजागर किया गया है, जिसमें कहा गया है कि NASA जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी और रटगर्स यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने NEWYORK के पाँच शहरों में कई ऐसी प्रमुख स्थानों की पहचान की है जो धीरे धीरे नीचे दब रहे हैं। बता दें 2016 से 2023 तक लागार्डिया के रनवे और ऑथर एश स्टेडियम क्रमशः 3.7 और 4.6 मिलीमीटर प्रति वर्ष की दर से नीचे दब रहे हैं और ये दोनों क्षेत्र पूर्व लैंडफिल क्षेत्रों पर बनाए गए थे, जो शायद इनके सबसे तेजी से दबने का कारण हो सकता है। रिपोर्ट्स के अनुसार समुद्र का जलस्तर बढ़ने से NEWYORK सिटी के डूबने की गंभीरता का खतरा बढ़ रहा है। शहर को तूफान और अतिरिक्त उष्णकटिबंधीय तूफानों के कारण तटीय बाढ़ सहित और भी कई बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा है। वहीं गौरतलब है कि सुपर स्टॉर्म सैंडी ने 2012 में शहर में कहर बरपाया था। शोधकर्ताओं ने research में बताया है कि तटीय आबादी और संपत्ति को तटीय बाढ़ से बचाना NEWYORK शहर के लिए एक बड़ी चुनौती है। समुद्र के स्तर में प्राकृतिक वृद्धि और विनाशकारी तूफानों का संयुक्त प्रभाव समुद्र के स्तर में निरंतर वृद्धि के कारण तेजी से बढ़ रहा है। इसके अलावा NEWYORK के अन्य क्षेत्र जो तेजी से डूब रहे हैं, उनमें गवर्नर्स द्वीप का दक्षिण भाग, स्टेटन द्वीप में मिडलैंड और साउथ बीच और दक्षिण क्वींस में एक तटीय अर्बन बाय द सी शामिल है। वहीं संयुक्त राज्य भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा इस साल की शुरुआत में शोध करने के बाद एक रिपोर्ट ये भी सामने आई थी, जिसमें बताया गया था कि NEWYORK शहर की एक मिलियन से अधिक इमारतों का वजन लगभग 1.7 ट्रिलियन पाउंड है और शहर धीरे धीरे अपने वजन से कम हो रहा है।
हमारे इस वीडियो पर आप भी अपनी राय हमें comment कर कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें और ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी जानकारी जानने के लिए आज ही INN digital media को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।